पई केंद्रे मंत्री स्मृति रानी ने कॉंगरेस सांसद राहुल गांधी को चैलेंज किया। उन्होंने राहुल गांधी को यूपिय और नरेंद्र मोधी सरकार के कारकाल पर डिवेट करने की चुनौती दी। स्मृति ने सोंबार को महाराश के नाकपुर में नमो यूवा महासमेलन में कहा कॉंग्रेस के यूपिय और मोधी शासन के 10 साल में क्या अंतर है इस पर चर्चा होनी चाहिए अगर मैं इस बारे में राहुल से बहस करने में वे एक मामुली कार देती हूँ कि अगर बीजेपी कि यूवा मोचा का कोई कारकरता भी राहुल गांधी के सामने बोलना शुरू कर दे तो उनकी बोलने की ताकत खत्म हो जाएगी स्वृति ने कहा बीजेपी ने पार्टी मैनिफेस्टो में जनता सेफ किये गए तीन मुख्यवादों को पिछले 10 साल में पूरा किया है इसम उन्होंने कहा मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि हम सब मोधी के परिवार हैं ये यूवा मोधी के परिवार हैं भारत के 140 करोर लोग उनका परिवार हैं कोई उनका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा कर रहुल गांदी के सामने बोलने लगे तो रहुल गांदी में तद्दम नहीं कि वह मोच्चा के किसी कार्यकर्टा के सामने ठीक जाएगा नरेंद्र मुदी जिन्ना देशाच्व प्रधान मंत्री बनोन्या करता संकल पग्याइला याठिकाणी एकत्रिता लिया है अड़े अपला संकल्प काये अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार हा संकल्प आमचे युवा नाकपूर चा भूमी तुन खेणा रहा है बंदु भगिनी नो गेल्या दहा वर्षा मदे या देशा मदे जे परिवर्त नापण भगितलो मोदी जिननाच चार्शे पेच्छा जास्त जागा का दैच्छा पुना नमो सरकार का अणाईच्छा अनेक कारण त्याचे आयत पड़ खर्या अर्थान तीन-चार गुष्टी अपल्या समूर मी थेवुना रहा है